हेलो दोस्तों, Renu's Desi Tadka में आपका स्वागत है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो Renu's Desi Tadka में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं डोसा बनाने वाले हैं। तो डोसे के लिए अपने बैटर तैयार करना पड़ेगा, तो उसके लिए हमें चावल दाल की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये वाले चावल है, ये मैंने 3 कटोरी चावल लिया है, इसको अच्छे से धो लिया है। अब इसमें पानी डाल के रखेंगे। और 1 कटोरी मैंने उड़द दाल ली है और आधी कटोरी मैंने चना दाल ली है। चना दाल अगर आप नहीं डालना चाहते तो इसे स्किप भी कर सकते हो, पर डोसे में उसका जो क्रंचीपन है इससे चने की दाल से आएगा, इसीलिए मैं वो डाल रही हूँ। तो हम अब इन दोनों दालों को धो लेंगे। चावल मैंने धो लिए हैं, तो अपन चावल दाल को धो के रेडी करते हैं। ये और दाल में पानी डाल दिया है। अब इसको हम 5 घंटे के लिए रख देंगे। 5 घंटे के बाद हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे। तो मिलते हैं 5 घंटे बाद। देखिए दोस्तों, हमारे 5 घंटे हो चुके हैं और हमारे चावल इस तरह से बिल्कुल भीग चुके हैं और ये दाल भी भीग चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को पीस लेंगे। तो चलिए हम पीस लेते हैं। हमने थोड़ी दाल और थोड़े चावल लेके मिक्स कर दिया। अब इसको हम पीस लेते हैं। देखिए हमारा बैटर बिल्कुल इस तरह से बिल्कुल बारीक पीस लिया है हमने। बस इसी तरह से सारा बैटर पीस लेंगे और फिर इसको हम 6 घंटे के लिए रख देंगे, ताकि इसमें जो उबाल आएगा ना वो बहुत अच्छा आएगा, जो आथा आना चाहिए वो बहुत अच्छा आएगा। तो इसको हम 6 घंटे के लिए रख देंगे। हम बनाएंगे मसाले डोसे का मसाला। तो मैंने 5 से 6 आलू बॉईल करके इस तरह से आप देख रहे हो ना, मैश कर लिया है। अब हम मसाले में तैयारी करेंगे। तो कढ़ाई में तेल रख दिया है, तेल गरम हो चुका है। तो अब उसमें हम डालेंगे राई 1 टेबलस्पून, थोड़ी सी हरी मिर्च, प्याज, और इनको अच्छे से भूनने देंगे। अच्छे से भून जाएंगे, इसका जो कलर है ना वो ब्राउन हो जाएगा। वहां तक इसको अच्छे से करना है, हमें हिलाते रहना है। कलर को थोड़ा सा, प्याज को थोड़ा सा ही ब्राउन करना है। उसके बाद हम उसमें मसाले मिलाएंगे। देखिए हमारे प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम ये डालेंगे आलू, इसमें डालेंगे अब मसाला। ये मसाला थोड़ा तीखा ही करेंगे हम, तो 2 चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच हल्दी, 1 चम्मच धना जीरा पाउडर, 1 चम्मच नमक। नमक आपके स्वाद के अनुसार से डाल देना। और 1 नींबू डालेंगे ताकि उसका खट्टापन थोड़ा सा आ जाए, इससे क्या टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है। और इन सबको अच्छे से अपन हिला लेंगे।
देखिए इसमें ये मसाला जो है ना, इसमें मैं थोड़ा सा ही पानी डाल रही हूँ, आधी से भी कम, ताकि अपना मसाला जो है ना थोड़ा ढीला रहे। आलू का मसाला बिल्कुल जैसे जिस तरह से टाइट है ना, तो पानी डालने से वो मसाला एकदम लूज हो जाएगा। तो जब मसाला अपन डोसे में डालेंगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा और बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो आप देखेंगे तो आपको पता चल ही जाएगा कि मैंने पानी क्यों डाला है। देखिए ये अपना पानी ने पूरा सोख लिया है। देखिए हमारा मसाला बन चुका है और बहुत ही अच्छा बना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे। देखिए हमारा मसाला बन चुका है, इस तरह से मैंने इसको निकाल लिया है। हमारे 6 घंटे हो चुके हैं और हमारा घोल बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है, तो आप भी आपके स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और आप आपके स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। और देखिए मैंने बैटर को इस तरह से इतना पतला रखा है, ना जाड़ा ना मोटा, बिल्कुल इस तरह से इतना आप देख रहे हैं ना, इस तरह से मैंने रखा है। और इसमें एक चुटकी आप बेकिंग सोडा डाल दो, इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा मतलब झाग आएंगे तो आपके डोसा है ना बहुत अच्छे बनेंगे। तो अब हम बनाते हैं, डोसा बनाना शुरू करते हैं। देखिए हमारा तवा भी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे बैटर और इसको इस तरह से फैला लेंगे। पूरा फैल चुका है और गैस को फुल करेंगे। आप इस पे बटर लगाना चाहो तो बटर लगा सकते हो। मैं इस पर घी लगाऊंगी, बटर नहीं लगा रही। आप कुछ भी लगा सकते हो, तेल भी लगा सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको घी या बटर लगाना, इस पे तेल भी लगा सकते हो। हम थोड़ा सूखने के बाद डालेंगे इस पे मसाला और इस तरह से डालेंगे हम इस पे मसाला। मैंने मसाले में जो पानी डाला था ना, वो इसीलिए डाला था कि ये जो मसाला है ना पूरी तरह से सब जगह फैला सके। देखिए हमारा मसाला पूरी जगह फैल चुका है। जैसा मार्केट में मिलता है बिल्कुल उसी तरह से ये अपन ने बनाया है। तो आप इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे तक जाने दीजिए ताकि मेरी रेसिपी काफ़ी लोग देख सके। और मैं जो भी रेसिपी बना रही हूँ ना, बहुत ही आसान तरीके से बना रही हूँ और बहुत ही कम चीज़ों से बना रही हूँ ताकि वो आप घर में कोई भी बना सके। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए हमारा ये डोसा बन रहा है ना, तो ये सब तरफ से इसके आप देख रहे हो ना पूरा खुलना शुरू हो गया है। डोसे में कुछ भी मेहनत की ज़रूरत नहीं है। देखिए आप इस तरह से सब पूरा खुलना शुरू हो गया है। इसको थोड़ा सा हम और होने देंगे। मसाला जो मैंने ये मसाला इस तरह से जो अपन ने फैलाया है ना, इसमें जो मसाला मैंने ज़्यादा रखा है वो इसलिए रखा है कि जैसे कभी आप सांभर नहीं बना पाते हो, चटनी नहीं बना पाते हो, तो मसाले से आप डोसा खाओगे बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो इसमें सांभर की और इसकी भी आपको कभी ज़रूरत लगेगी ही नहीं। देखिए हो गया ना हमारा डोसा, बिल्कुल बाजार जैसा क्रंची। देखिए है ना, बिल्कुल क्रंची कुरकुरा, बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी बना है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, आगे तक शेयर कीजिए। ये देखिए आप पीछे से भी दिखा देती हूँ मैं आपको कि कैसा बना है। देखिए और बहुत ही स्वादिष्ट बना है। तो आप एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा। आगे नेक्स्ट रेसिपी पे हम मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, bye.